हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप लोग? उम्मीद करूंगा कि आप लोग बहुत अच्छे हैं। तो फाइनली गुड न्यूज आप सभी के लिए निकल के आ गई कि delhi university की तरफ से आप लोगों के लिए पूरा schedule है वो आउट कर दिया गया है। इसके अंदर आप लोगों को सारी चीजें पता लग जाएंगी। अभी सेकंड चीज, इसके अंदर दो राउंड्स के बारे में बताया गया है, तो आप लोग टेंशन मत करिए। आप में से बहुत सारे लोग पैनिक हो रहे हैं कि सर क्या करना है, किस तरीके से करना है, क्योंकि सर ये तो दो ही राउंड है, क्या हमारा एडमिशन होगा नहीं होगा। बेटा इसके बाद में और भी राउंड जाने वाले हैं। इन्होंने अभी आप लोगों के लिए सिर्फ दो राउंड का schedule रिलीज किया, बाद में और भी रिलीज कर देंगे। तो सबसे पहले देखिए प्रेस रिलीज रिलीज कर दिया गया आप लोगों के लिए। अलोकेशन कम एडमिशन की बात है, 2024-25 के लिए आप लोगों के ये एडमिशन पूरा होने वाला है। तो सबसे पहले देखिए इन्होंने बता दिया है कि फेज टू आप लोगों का स्टार्ट हो गया है एक अगस्त से। दूसरी चीज इन्होंने बोली है कि यहां पे आप लोगों को अपनी प्रेफरेंसेस है उनको फिल करना है, साथ ही साथ सब्जेक्ट मैपिंग करनी है। बेटा सब्जेक्ट मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, छोटी सी भी गलती नहीं होनी चाहिए। पूरी वीडियो आप लोगों के लिए आ चुकी है तो उसको देख लीजिएगा। सेकंड चीज मैं यहां पे बोलूंगा वो ये है कि यार जो कैंडिडेट्स है वो कब तक इसके लिए प्रेफरेंसेस को भर सकते हैं, तो वो आप लोगों के लिए टाइम दिया गया है सात अगस्त तक। आप लोग फेज वन फेज टू है उन दोनों के लिए आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अगर आप लोग सिर्फ प्रेफरेंसेस भरना चाहते हो तो सात तारीख के लिए आप लोग का टाइम दिया गया, सात तारीख तक आप लोग उसको पूरी प्रोसेस कर सकते हो, चार बज के उनसठ मिनट तक शाम को। इसके बाद में आप लोगों का जो ऑटो लॉक है पूरा का पूरा वो हो जाएगा। वो कब होगा, नौ अगस्त की बात यहां पे कर ली गई शाम को पांच बजे। इसके अलावा आप लोगों को बोल दिया गया कि यार सब्जेक्ट मैपिंग बहुत जरूरी है, यानी कि जो आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ के अंदर सब्जेक्ट पढ़े, CUET का पेपर जिन सब्जेक्ट्स में दिया है उन सभी को मैच करना है। याद रखिएगा जो सब्जेक्ट आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ के अंदर नहीं पढ़े और CUET के अंदर आप लोगों ने दिया है तो उसके सामने नॉट एप्लीकेबल लिख दोगे। याद रखना, गलती नहीं करनी है, एक छोटी सी गलती आपकी सीट को छीन सकती है। इसके बाद में हम लोग Complete Schedule की बात कर लेते हैं। तो आप सभी को पता है, देखो यहां पे फेज वन और फेज टू के रजिस्ट्रेशन चलने वाले हैं। साथ ही साथ इन्होंने करेक्शन विंडो आप लोगों के लिए प्रोवाइड करा दी है, वो चार अगस्त तक चलने वाली है। इसके अलावा आप लोगों के लिए फेज वन फेज टू है csas portal के ऊपर, उसके अंदर आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हो और जो आप लोगों की प्रेफरेंसेस हैं उनको आप लोग यहां पे फिल कर सकते हो। प्रेफरेंसेस के लिए जो टाइम दिया गया है वो दिया गया है एक से लेकर सात तारीख तक आप लोग क्या कर सकते हो, प्रेफरेंसेस को भर सकते हो शाम को चार बज के उनसठ मिनट तक। इसके बाद में आप लोग की जो प्रेफरेंसेस हैं जो आप लोग सेव कर दोगे तो वो आप लोगों की क्या हो जाती है, ऑटो लॉक हो जाएंगी, वो हो जाएंगी अगस्त नौ को, ठीक है बेटा जी, शाम को पांच बजे। इसके बाद में आप लोगों की क्या होती है, सिमुलेटेड रैंक निकलती है। सिमुलेटेड रैंक का मतलब ये होता है कि आप लोगों ने जो प्रेफरेंसेस भरी हैं उस कोर्स के अंदर आप लोगों की रैंक क्या है। रैंक का मतलब यह है कि बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं तो उसमें आपकी रैंक क्या है तो उसको यहां पे आप लोगों को पता लग जाएगा। इसके बाद में आप लोग अपनी प्रेफरेंसेस को चेंज कर सकते हो, वो ग्यारह से बारह तक का टाइम आप लोगों को दिया जाएगा। इसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है पंद्रह अगस्त के बाद, वो है आप लोगों के लिए फर्स्ट राउंड का सीट अलोकेशन है वो रिलीज किया जाएगा सोलह तारीख को शाम को पांच बजे फ्राइडे को। अब देन आप लोगों को क्या करना है, अपनी सीट को एक्सेप्ट करना है, यानी कि देखो जब भी अलॉटमेंट होता है उसके बाद में आपके पोर्टल है csas portal के लॉगिन करने के बाद में वहीं पे आप लोगों को दिख जाएगा कि आप लोगों का जो सीट अलॉटमेंट हुआ है उसमें कौन सी कॉलेज मिली है, उसी के सामने लिखा होगा एक्सेप्ट का, उस पर क्लिक कर देना, एक्सेप्ट कर लेना है।
लेकिन अगर आप लोग नहीं कर पा रहे हो तो उसके लिए भी टाइम दिया गया सोलह से लेकर अठारह तारीख के बीच में आप लोगों को कर लेना है, वो भी कब, शाम को चार बज के उनसठ मिनट तक, ठीक है। अब इसी दौरान जब आप लोग उसको एक्सेप्ट करोगे तो कॉलेज भी आपके डॉक्यूमेंट्स है उनको वेरीफाई करेंगे। कॉलेज डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करेगी कि यार आपने जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं वो सही है नहीं है, सब्जेक्ट मैपिंग सही है या नहीं। अगर सारी चीज ओके है तो कॉलेज आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई कर देगी। अब कॉलेज को थोड़ा सा टाइम ज्यादा मिलता है, बीस तारीख तक का टाइम मिलता है। क्यों? उसके पीछे का रीजन ये है कि यार आपको पता है डॉक्यूमेंट्स बहुत सारे होते हैं, बच्चे बहुत सारे हैं, तो टाइम लगेगा। तो यहां पे आप लोगों को ध्यान रखना, जैसे ही आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाता है, अप्रूव्ड बाय प्रिंसिपल आ जाएगा, तो आप लोगों को फी पेमेंट कर देनी है। और फी पेमेंट की लास्ट डेट दे, दे रखी है वो इक्कीस अगस्त आप लोगों को दे रखी है। इसके अलावा फिर आप लोगों का सेकंड राउंड स्टार्ट होगा। सेकंड राउंड में सबसे पहले आप लोगों को आपकी जो वैकेंट सीट्स की लिस्ट है वो आपको प्रोवाइड की जाती है। तो वैकेंट सीट्स का मतलब है कि भैया कितनी सीट्स बची हुई है किस कोर्स के अंदर, तो वो बाईस तारीख को पता लग जाएगी शाम को पांच बजे। देन इसके बाद में आप में से बहुत सारे बच्चों को सीट अलॉटमेंट मिल जाएगा। अब उससे ऊपर की जो प्रेफरेंसेस है उनको रीऑर्डर कर सकते हो आप लोग, आप लोगों को क्योंकि अपग्रेड का ऑप्शन दिया जाता है ना, इसलिए तो उसके लिए आपको टाइम दिया गया है बाईस से लेकर तेईस अगस्त तक आप लोग कर सकते हो और शाम को चार बज के उनसठ मिनट तक। देन आप लोगों का सेकंड राउंड का सीट एलोकेशन आएगा, सेकंड राउंड का सीट एलोकेशन आएगा, वो आएगा पच्चीस तारीख को शाम को पांच बजे। इसके बाद में फिर आप लोगों को वही प्रोसेस करनी है, एक्सेप्ट करने के लिए टाइम दिया गया है पच्चीस से लेकर सत्ताईस, और देन फिर आप लोगों का जो कॉलेजेस डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करते हैं उसके लिए टाइम दिया गया है उनतीस तारीख तक का। अब इसके बाद में फिर फीस पेमेंट की लास्ट डेट है वो है चार बज के उनसठ मिनट और तीस अगस्त को, फ्राइडे को। तो यहां तक आप लोगों के लिए बोल दिया। अब इसने बोला है ना, the university may announce more round subject to availability of vacant seats, यानी कि अगर आप लोगों की सीट्स फिर भी बच जाती हैं तो आप लोगों का बहुत राउंड्स यहां पे आने वाले हैं, टेंशन मत करिए। और मैं तो ये बोलूंगा जितना मैंने अभी तक देखा है चार से पांच राउंड आप सभी के रिलीज किए जाते हैं delhi university की तरफ से, तो ये आप लोगों के लिए है। अब यहां पे इन्होंने और बोल दिया वो है यार देखो पब्लिक जो अवेयरनेस वेबिनार्स हैं वो ये कंडक्ट कराते रहते हैं, तो उनके लिए भी आप लोगों को ध्यान रखना है और वो आप लोगों को इसी चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। अब सबसे बड़ी बात मैं यहां पे बोलूंगा वो यह है कि बेटा देखो पूरी चीज आप लोगों ने समझ ली है। सबसे बड़ी बात है कि प्रेफरेंसेस को कैसे भरना है, किस तरीके से चीजों को करना है, तो उसके लिए आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो, अपने भाई के साथ जुड़ के अपनी चीजें जितने डाउट्स हैं उनको दूर कर सकते हो। तो उसके लिए आप लोगों को सिंपली हमारा सारथी बैच है उसके अंदर एनरोल कर लेना है। सारथी बैच में एनरोल करने के लिए सबसे पहले आपको Adda247 सर्च करना है, पहले लिंक पे जाना है, इसके बाद में ऑल कोर्सेज पे जाना है। ऑल कोर्सेज पे जाने के बाद में यूजी एंड पीजी पे क्लिक करना है, CUET यूजी पे क्लिक करना है, उसके बाद में किसी में भी चले जाइएगा, यहां पे साइंस कॉमर्स आर्ट्स में। तो इस पे क्लिक करने के बाद में आप लोगों को देखो ये रहा यूनिवर्सिटी काउंसलिंग की बात है, यूनिवर्सिटी काउंसलिंग है, इस पे क्लिक करना है। यहां पे जैसे ही क्लिक करोगे बेटा, क्लिक करने के बाद में आप लोगों को क्या करना है, बाय नाउ पे जाना है, एंटर करना है कूपन कोड कौन सा, G S six nine nine. ये किसका है, Gajendra Sir. देखो क्या है, ये लिख रहा है Gajendra Sir छह सौ निन्यानवे। तो इसमें आप लोगों को स्पेशल कोड है, इस पे आपको छह सौ निन्यानवे में ये बैच मिल जाएगा, तो जाके एनरोल कर लीजिएगा। मैं तो यही बोलूंगा क्योंकि बेटा देखो यहां से आगे का टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। एक आपके पास एक गाइड होना चाहिए, एक आपका भाई होना चाहिए जो आपको हर एक पॉइंट पे समझा सके कि तुझे अब क्या करना है, किस तरीके से आगे बढ़ना है, कब अपग्रेड करना है, कब फ्रीज करना है, कौन सी चीज कब करनी है। तो इन सारी चीजों के लिए आपके पास आपका भाई है, पूरी टीम आपके साथ है। तो G S six nine nine coupon code लगा के आप लोग इसके अंदर एनरोल कर लीजिएगा। तो thank you and bye bye to all, God bless you सभी को।